हेलो दोस्तों दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहता हूँ। हमारा फाउंडेशन कोर्स स्टार्ट हो चुका है, उसमें हम लिमिटेड स्टूडेंट्स लेते हैं, तो रजिस्ट्रेशन अगर करना है तो आपको कॉल करना पड़ेगा। इसमें दो बैचेस है, इवनिंग और मॉर्निंग। तो बैच टाइमिंग और फीस के लिए आपको कॉल करना पड़ेगा। तो दोस्तों चलो हम स्टार्ट करते हैं थ्री पॉइंट पर्सपेक्टिव। कल हमने जो देखा था थ्री पॉइंट पर्सपेक्टिव, यहाँ पर मैं एक रफली आपको निकाल के दिखाता हूँ किस तरह हमने तो कल जो फिगर निकाली थी, तो एक पॉइंट नीचे था और यहाँ पर तो इस तरह कुछ फिगर थी। तो यहाँ आप देख सकते हैं, ये थोड़ा सा मैं डार्क कर लेता हूँ। कल जो हमने पर्सपेक्टिव थ्री पॉइंट पर्सपेक्टिव जो देखा था, ये बर्ड व्यू देखा था, बर्ड आई व्यू। तो अगर बर्ड देखता है तो कैसा दिखेगा, ऐसा मैंने कल एक बिल्डिंग निकाल के दिखाई थी। तो ये एक पर्सपेक्टिव देखा। आज हम एंट व्यू देखेंगे, अगर नीचे से ऊपर देखते तो किस तरह हमें नज़र आता है। हेलो दोस्तों, हम थ्री पॉइंट पर्सपेक्टिव का एंट व्यू यहाँ पर देख रहे हैं। तो एंट व्यू के लिए सबसे पहले हम एक हॉरिजन लाइन निकाल लेते हैं। तो ये हॉरिजन लाइन, इसको मैं एच एल नाम देता हूँ। इसके ऊपर दो पॉइंट लेता हूँ, एक यहाँ पर और एक, एक लेफ़्ट साइड। तो लेफ़्ट साइड जो पॉइंट है उसको वी पी वन और राइट साइड का जो पॉइंट है उसको वी पी टू। और एक पॉइंट हम लेंगे ऊपर के साइड यहाँ पर, तो उसको नाम देंगे वी पी थ्री। इसको जेनिथ भी कहते हैं, जेनिथ। और कल जो हमने देखा था नीचे का पॉइंट वी पी थ्री नीचे, हमारे ग्राउंड लेवल के नीचे, तो उसको नादिर कहते हैं। <clears throat> तो यहाँ एक पॉइंट लेता हूँ मैं, और ये पॉइंट के तीनों जो V P one V P two में तीनों जगह ज्वाइन करता हूँ और फिर एक क्यूबाइड निकाल कर दिखाता हूँ। तो ये एक लाइन हो गई।
ये एक लाइन हो गई और यहाँ पर एक ये थर्ड लाइन हो गई वी पी थ्री में। तो ये तीन लाइन होने के बाद अब यहाँ पर मैं एक पॉइंट लेता हूँ और ये पॉइंट सबसे पहले वी पी वन में हम ज्वाइन करेंगे। यही पॉइंट वी पी थ्री में हम ज्वाइन करेंगे, वी पी थ्री में हम ज्वाइन करेंगे। ये लाइन थोड़ी गलत हो गई, इसको इरेज कर लेता हूँ। यहाँ पर भी एक पॉइंट लेता हूँ और ये भी पॉइंट हम पहले वी पी टू में ज्वाइन करेंगे। और ये पॉइंट वी पी थ्री में ज्वाइन करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये तीनों पॉइंट ज्वाइन कर लिए मैंने। इसको थोड़ा नीचे का पार्ट है, इसको डार्क करता हूँ। अभी यहाँ पर मैं एक पॉइंट लेता हूँ जिसकी साइज़ हम डिसाइड करेंगे। तो ये वी पी वन में वी पी वन में और ये वी पी टू में। तो अगर हम नीचे से अगर कोई देखते आई लेवल के ऊपर अगर कोई चीज़ है तो हमें कैसे दिखेगी, मतलब कि एंट व्यू यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ। तो इसको मैं डार्क करता हूँ ये पोर्शन को। ये नीचे का पार्ट हो गया, ये साइड का पार्ट हो गया और ये राइट साइड का पार्ट हो गया। नीचे का थोड़ा डार्क कर लेता हूँ जो बेस है। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि अगर हम नीचे से देख रहे हैं तो हमें कैसा दिखेगा, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर ऊपर जाता है तो वो किस तरह हमें नज़र आएगा। तो ये थ्री पॉइंट पर्सपेक्टिव किस तरह निकाला जाता है ये यहाँ पर मैंने दिखाया। तो इसमें वापस एक बार रिपीट करता हूँ। यहाँ हॉरिजॉन लाइन निकाली है, उसके ऊपर वी पी वन और V P two, vanishing point one, vanishing point two, vanishing point three, इसको ये जेनिथ ऐसा बोलते हैं। और कल जो हमने देखा था, कल जो इस तरह का जो हमने फिगर निकाली थी, तो ये जो पॉइंट आता है नीचे का, ये जो पॉइंट है इसको नादिर बोलते हैं। तो अगर बर्ड व्यू है और नीचे का पॉइंट है वी पी थ्री तो उसको नादिर, अगर एंड व्यू है और ये वी पी थ्री इसको जेनिथ ऐसा कहा जाता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताना है, शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना है। और जो भी बच्चों को फाउंडेशन कोर्स में रजिस्ट्रेशन करना है वो जो नंबर दिया है उसके ऊपर आप कॉल कर सकते हो जल्दी से जल्दी। Thank you, thank you very much.